आपने एक गाना जरूर सुना होगा ये दौलत भी ले लो ये सोहरत भी ले लो भले छीन लो मुझे से मेरी जवानी मगर मुझे को लौटा दो बच्पन का सावन वो कागज की कस्ती वो बारिस का पानी दरसल हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि भागलपूर से एक खास तस्वेर सामने आई है जिसमें बारिस के पानी में बच्चों का मस्ती करता हुआ वीडियो सामने आया है किसी ने सही कहा है जैसे दिन किनारे कस्ती वैसे ही हमारे बच्पन की मस्ती जैसे जैसे हमारे दिन गुजरते हैं वैसे वैसे बच्चपन की याद हैं वो मस्तियां याद आने लगती है लेकिन वो बच्चपन पुनह वापस नहीं मिल पाता है लेकिन जब किसी बच्चे को वहड़कत करते देखते हैं तो जरूर हमारे भूले दिन याद आ जाते हैं भागलपूर में मानसून के दस्तक से कई मुहलों में जल जमाव के स्थती उत्पन हो गई है फिर क्या या बच्चों के लिए खेल का एक साधन बन गया और बच्चे पानी में खूब मस्ती करते दिखे कभी एक दूसरे पर पानी फेकते तो कभी उसमें तहराकी करते नजर आए आपको बता दें कि TNB कॉलेज के समीप सरक पर जल जमाव के स्थती उत्पन हो गई और वहाँ पर दस से पंद्रे बच्चे मस्तिया करते नजर आने लगे कभी साइकल तो कभी पानी में दौरते नजर आ रहते कभी कभी बरसात के पानी में उम्रदराज लोगों को भी जाने में डर लगता है जब बच्चों से पूछा गया उसने बताया कि पानी में डर नहीं लगता है खेलने में मज़ा आता है डॉक्टरों की माने तो बरसात के पानी में अगर ज़्यादा खेलते हैं और घूमते हैं तो सरदी जुखायम के साथ साथ इसकेंडिजी जैसी समस्याएं उत्पन हो सकती है इसलिए गंदे पानी में बच्चों को खेलने से बचना चाहिए